बच्चों, सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन डिक्टेशन में आने वाली आउटलाइन देखें। जन आरोग्य योजना, ज न बनाएँ और जरा सा न का आंकड़ा लगा के डाउनलोड र बना दें। आरोग्य योजना, जन आरोग्य योजना, सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना, सबसे बड़ी स्वास्थ्य का बड़ा गोला बीमा योजना, सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना। जन कल्याणकारी योजना, जन कल्याणकारी योजना। इसके दायरे में, ये इसका सब चिन्ह का दायरे, द रस दायरे, इसके दायरे में दस करोड़ से अधिक, ये दस यहीं से कर निकालो, करोड़ से अधिक, दस करोड़ से अधिक। <clears throat> कहा जा रहा है, कहा जा रहा है। महत्वाकांक्षी योजना, म को वादा करें, कांक्षी योजना। अपने देश में, अपने देश में। स्वास्थ्य ढांचा, स्वास्थ्य का सब चिन्ह हमारे पास, इसको ढ से काट दें, स्वास्थ्य ढांचा। साकार करने के लिए, ये साकार और करने के लिए डिजाइनिंग करके ल बना दें, साकार करने के लिए। यह भी है कि यह का सब चिन्ह हमारे पास यह है। अब इसको अगर हम घेरा कर देंगे, इस तरीके से आप घेरा कर देंगे तो बाहर निकल जाएगा। यह भी है कि बहुत बढ़िया आउटलाइन बनती है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत स्पीड से लिख पाएंगे। यह और यह भी है कि घेरा करना है इसमें। स्पष्ट है कि, स्पष्ट का सब चिन्ह है, इसमें है कि लगा दो, स्पष्ट है कि। विशाल काय योजना, लाइन को काट के विशाल काय योजना। केंद्र और राज्य सरकार, केंद्र को डबल करें और राज्य सरकार। निजी क्षेत्र, लाइन को काट के निजी, इसी में एस टी आर लूप लगा दें, निजी क्षेत्र। राष्ट्रीय दायित्व के रूप में, राष्ट्र को बड़ा कर दें, दायित्व में द के अंदर व लगाएं, दायित्व के रूप में। सरकारी स्वास्थ्य ढांचा, सरकार को डबल करें, स्वास्थ्य का सब चिन्ह और ढ से काट दें, सरकारी स्वास्थ्य ढांचा। दिन प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन। स्वास्थ्य बीमा, स्वास्थ्य का बड़ा बोला बीमा, स्वास्थ्य बीमा। आम नागरिक, आम नागरिक को डबल करके क बना दें, आम नागरिक। अपने देश में, अपने देश में। साफ सफाई, साफ सफाई।
आयुष्मान भारत योजना, आयुष्मान भारत योजना, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत और अभियान। आम लोगों ने, आम लोगों ने स्वस्थ समाज का निर्माण, स्वस्थ का सब चिन्ह हमारे पास, यहाँ से समाज के लिए ज लगाएँ, का निर्माण, स्वच्छ समाज का, स्वस्थ समाज का निर्माण, स्वस्थ का सब चिन्ह और समाज का निर्माण। आप ऐसे ही बना सकते हैं इसको, स्वस्थ समाज का निर्माण किया जा सकता है, किया जा सकता है सही तरह से, सहज सही तरह से, अधिक से अधिक इलाके, अधिक से अधिक और ला से काट दें इलाके के लिए, प्रभावशाली देश, प्रभावशाली देश, मिला जुला रूप, मिला जुला और र से काट दें मिला जुला रूप। तो बच्चों ये आउटलाइन इस डिक्टेशन में आ रही है, पहले एक बार फिर देख लें। <clears throat> जन आरोग्य योजना सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना, जन कल्याणकारी योजना, इसके दायरे में 10 करोड़ से अधिक कहा जा रहा है। महत्वाकांक्षी योजना अपने देश में स्वास्थ्य ढांचा साकार करने के लिए यह भी है कि स्पष्ट है कि विशालकाय योजना केंद्र और राज्य सरकार, निजी क्षेत्र, राष्ट्रीय दायित्व के रूप में सरकारी स्वास्थ्य ढांचा, दिन प्रतिदिन स्वास्थ्य बीमा, आम नागरिक अपने देश में साफ सफाई, आयुष्मान भारत योजना, स्वच्छ भारत अभियान, आम लोगों ने स्वस्थ समाज का निर्माण किया जा सकता है सही तरह से, अधिक से अधिक इलाके, प्रभावशाली देश, बिल मिला जुला रूप। बच्चों ये डिक्टेशन अब लिखें सौ की स्पीड से।
Yes, start. Ayushman Bharat नाम से चर्चित प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना का सामने आना ही नहीं है। यह जन कल्याण की दिशा में दुनिया को राह दिखाने वाली भी एक पहल है। यह कितनी बड़ी जन कल्याणकारी योजना है, इसे इससे समझा जा सकता है कि इसके दायरे में 10 करोड़ से अधिक परिवारों के करीब 50 करोड़ लोग आएँगे। भारत और चीन को छोड़ दें तो किसी भी देश की उतनी आबादी नहीं है जितनी इस योजना से लाभान्वित होने जा रही है। इस पर हैरत नहीं कि इसे बाजी पलटने वाली योजना कहा जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। जब इस योजना पर सही तरह अमल होगा और निर्धन तबके को सचमुच राहत मिलेगी। इस महत्वाकांक्षी योजना को सफल बनाना केवल इसलिए कठिन काम नहीं कि यह एक बड़ी योजना है। कठिनाई इसलिए भी है कि अपने देश में वैसा स्वास्थ्य ढांचा नहीं जैसा ऐसी किसी योजना को साकार करने के लिए आवश्यक है। समस्या केवल यह नहीं कि आबादी के हिसाब से पर्याप्त चिकित्सा नहीं, समस्या यह भी है कि हमारा स्वास्थ्य तंत्र भी बहुत कमज़ोर है। स्पष्ट है कि यह विशालकाय योजना एक अवसर के साथ चुनौती भी है। इस चुनौती से तभी पार पाया जा सकता है जब केंद्र और राज्य सरकारों के साथ निजी क्षेत्र का स्वास्थ्य ढांचा, स्वास्थ्य तंत्र इस योजना के क्रियान्वयन को राष्ट्रीय दायित्व के रूप में लेगा। बेहतर हो कि जिन भी लोगों पर इस योजना को साकार करने की ज़िम्मेदारी है, वे यह समझे कि देश ही नहीं दुनिया भी उनकी ओर देख रही है। इसी के साथ केंद्र और राज्य सरकारों को सरकारी स्वास्थ्य ढांचे को दुरुस्त करने पर विशेष ध्यान देना होगा। यह समझना कठिन है कि पंजाब, ओडिशा, तेलंगाना, दिल्ली आदि ने खुद को इस योजना से जोड़ना ज़रूरी क्यों नहीं समझा। चूँकि इस योजना से अलग हुए राज्यों ने अपने फैसले के पक्ष में कोई ठोस निर्णय नहीं गिनाया, इसलिए इस निष्कर्ष पर पहुँचने के अलावा और कोई उपाय नहीं कि संकुचित राजनीति अंततः जन कल्याण की अनदेखी ही करती है।
एक ऐसे समय जब उपचार दिन प्रतिदिन महँगा होता चला जा रहा है, तब ज़रूरी केवल यह नहीं है कि स्वास्थ्य ढांचे में सुधार हो और निर्धन तबके को कोई आसान स्वास्थ्य बीमा सुविधा उपलब्ध हो, बल्कि यह भी है कि आम नागरिकों में सेहत के प्रति जागरूकता कैसे बढ़े। यह एक तथ्य है कि अभी अपने देश में सेहत के प्रति वैसी चेतना नहीं जैसी होनी चाहिए। यही कारण है कि साफ़ सफ़ाई की महत्ता से लोगों को परिचित कराने के लिए अतिरिक्त प्रयास करने पड़ रहे हैं। उचित यह होगा कि आम लोग जैसी दिलचस्पी आयुष्मान भारत योजना के प्रति दिखा रहे हैं, वैसी ही स्वच्छ भारत अभियान के प्रति भी दिखाए। जिस तरह सरकार का यह दायित्व बनता है कि वह लोगों के स्वास्थ्य की चिंता करे और उनके लिए उपयुक्त एवं प्रभावी स्वास्थ्य ढांचा उपलब्ध कराए, उसी तरह खुद आम आदमी की भी यह ज़िम्मेदारी बनती है कि वे अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। एक स्वस्थ समाज का निर्माण तभी किया जा सकता है जब शासन के साथ साथ जनता भी अपने हिस्से का काम सही तरीके से करे। धन्यवाद।